बहुत सारे लोग सोथते हैं कि हम ब्रह्मचरे का पालन तो कर रहे हैं अपने वीरियों को बढ़ाए कैसे क्योंकि बहुत लोगों की चाह होती है कि अपने सरीर के अंदर अपने वीरियों को ग्रहन करके उर्जावान और सक्तिसाली इंसान बननेगी तो बिल्कुल आप अपने वीरियों को ब्रह्मचरे का पालन करके बढ़ा सकते हो आज इस वीडियो में मैं आपको यही इंफोर्मिसन देने वाला हूँ कि अपने वीरियों को सरीर के अंदर आप तेजी से कैसे बढ़ा सकते हो तो चलिए वीर्य को तेजी से बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को कुछ चीजे समझाना चाहूंगा तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिरी तक ध्यान से सुनना तो चलिए हम लोग वीडियो की सुरुआत करते हैं अगर आपके अंदर खुन की कमी है तो आपको अपने जीवन में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और अगर आपके अंदर वीर्य की कमी है तो आपके सामने परेशानियों की लाइन लग जाएगी आपको बह अगर आप हस्तमेतुन कर रहे हो तो आपका वीरिया हर दिन कमजोर होने लगेगा और वीरिया पानी के जैसे होने लगेगा आप लोगों में से खासकर वो लोग जरूर जानते होंगे जिन्नोंने बहुत ज्यादा हस्तमेतुन किया है उनका वीरिया पानी जैसा होने लगा इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप अपने वीरियो को तेजी से बढ़ाने के साथ उसको गाड़ा भी कर पाऊगे पर उसको जानने से पहले कुछ चीजे आपको समझाना चाहता हूँ जो जानना आपके लिए बहुत जरूरी है सबसे पहली जी अगर आप ब्रह्मचरिय का पालन कर रहे हो तो आप अपने वीरियो को आसानी से बढ़ा पाऊगे कुछ लोगों को लगता है कि ब्रह्मचरिय का पालन करते करते कहीं हमारे साथ ऐसा ना हो कि वीरिया आना ही बंद हो जाए पर मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जब आप हस्त मेतुन करते हो तो अगले 24 घंटे में आपके सरीर के अंदर वीरिय वापस से बन जाता है फिर वो आपकी बोडी पर डिपेंड करता है कि वो कितना गाड़ा होगा और जब 24 गंटे के अंदर वीर्य बन जाता है तो ठीक उसके 21 दिन बात से आपके सरीर के अंदर एक उर्जावान सकती उत्पन्न होने लगती है वीर्य को कभी भी नहीं बढ़ाया जा सकता बस आपके सरीर को वीर्य चाहिए वो आपके सरीर के अंदर इखटा होगा और उसके बाद हर दिन आपके अंदर लगबग 12506 केलोरी तक के उर्जा आ सकती है वीर्य को तेजी से बढ़ाने के लिए आपको ब्रह्मचर्य का पालन तो करना पड़ेगा ही पड़ेगा ब्रह्मचर्य पालन के बिना वीर्य को तेजी से बढ़ाना असंबव है आप कभी नहीं अपने वीर्य को बढ़ा सकते जब तक आप हस्त मेतुन करना बंद नहीं कर देते आप कभी नहीं अपने सरीर को उर्जावान बना सकते जब तक आप ब्रह्मचर्य का पालन नहीं कर लेते आप कभी नहीं अपने चेहरे की चमक बढ़ा सकते जब तक आप अपने वीरिया को इखटा नहीं कर लेते आप कभी नहीं अपने बालों में साइनिंग ला सकते जब तक आप ब्रह्मचरिया का पालन नहीं कर लेते आपको अगर वीर्य को तेजी से बढ़ाना ही है तो आप ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हो और मैं आप लोगों को बता दू कि वीर्य का दूसरा नाम उर्जा है जो कि आपके सरीर के अंदर आपको आलस से दूर रखती है और बात रही वीर्य को तेजी से बढ़ाने की तो आप खाने में दहीं का उपयोग कर सकते हो जिससे आपका वीर्य एक गुना की जगत दस गुना बढ़ने लगेगा आप खाने में दहीं के साथ मुंपली के दानों का भी उपयोग कर सकते हो मैं ग्यारंटी लेता हूँ कि अगर आप दहीं और मुंपली का सेवन रोज करते हो और साथ में ब्रह्मचर्य का पालन करते हो तो आपके सरीर के अंदर आपका वीर्य दस गुना तेजी से बढ़ेने लगेगा क्या आपको पता है कि वीर्य के पावर क्या होती है ब्रह्मचर्य की पावर क्या होती है मैं वास्तविक चीजे बताने जा रहा हूँ ध्यान से सुनना ब्रह्मचर्य से बड़ी सक्ती पाने वाले प्रोफेसर राम मुर्ती जिनोंने ब्रह्मचर्य का पालन किया था आप जानक में नहीं आया कि कौन सी दवा उपियोगी है जो चट्टान पर उपियोग किया और दोनों हातों से पूरी चट्टान को उठाकर प्राणा व्यम किया और ब्रह्मचरिय की सकती से वो अपने लक्षे तक पहुंच सके मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखो वीर्य को तेजी स या न कुर्जा मेसुस कर पाओगे आप अगर ब्रह्मचरिय का पालन अच्छे से करते हो तो दस गुना तेजी से वीर्य बढ़ने से क्या होता है आपको एसे लाखो फाइदे अपने सरीर के अंदर देखने को मिलेंगे और वो फाइदे कौन से हैं ये जानना है तो उपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना चेनल पर नहीं हो सब्सक्राइब जरूर कर देना फिर से लोटेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद